हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको नौ के मल्टीपल फंदे लेकर छः फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। नौ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें नौ फंदे गिन लीजिए, फिर से नौ, फिर से नौ, फिर से नौ, बार बार नौ नौ फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके छः फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और दस सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। किसी भी प्रोजेक्ट के आपको जो भी बॉर्डर बनाना हो बॉर्डर बना लीजिए। अगर प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हो तो बॉर्डर के बाद उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। ये डिज़ाइन सीधी और उल्टी दोनों सिलाइयों पर बनता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं तैंतीस फंदे, नौ के मल्टीपल करके और इसमें छः फंदे एक्स्ट्रा, नौ फंदे, नौ, नौ और लास्ट में छः, थर्टी थ्री यानी तैंतीस फंदे लिए हैं। अब जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बताऊंगी। तो आप या तो तैंतीस ही फंदे डालकर वीडियो के साथ साथ बना लीजिए और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए। अगर आप थोड़ा सा भी स्किप करोगे तो ये डिज़ाइन आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप पहले थर्टी थ्री फंदे डाल के वीडियो के साथ साथ बना लीजिए और उसके बाद आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट पर इसको उतार लीजिए, या बॉर्डर बना के और जो फंदे बढ़ाने हो उल्टी साइड से बढ़ाकर फिर सीधी साइड से जो सिलाई मैं आपको यहाँ से बना के बताऊँ वो आप बॉर्डर के बाद शुरू कर सकती हैं। तो ये देखिएगा यहाँ पर हमारे तैंतीस फंदे हैं और डिजाइन की पहली सिलाई सीधी साइड। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। सभी सिलाइयों को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। एज स्टिच के बाद हमने चार फंदे सीधे बनाए। दो फंदे अगर टाइट हों तो थोड़ा सा लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालिए और दो फंदे का आप एक फंदा यहाँ बना दीजिए। तो दो का एक करने से हमारा फंदा कम हो गया। अब एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। तो जो फंदा हमने यहाँ पर घटाया वो जाली से यहाँ बढ़ा दिया। एज स्टिच के बाद ये हमारा नौ फंदे का डिजाइन बना है। देखिए दो, चार, छः, आठ, एक, नौ। इसी डिजाइन को अब हम बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा पीछे ही रहे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। दो फंदे इस तरह से हल्के से लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालिए और दो फंदे का एक फंदा बना दीजिए। अब एक फंदा और हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। तो हमारा दोबारा से नौ फंदे का डिजाइन बन गया। फिर से हमें डिजाइन को रिपीट करना है। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदों को सीधा बुन देंगे। तो जो हमने यहाँ दो का एक करके घटाया इस फंदे पर, वो हमारा यहाँ जाली से बढ़ गया। जितने भी फंदे हों यही नौ नौ फंदे का डिजाइन बनाते जाइए और लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे। इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बनाने के बाद ये हमारा एज स्टिच है। इसे आप सीधा बनाइए या उल्टा बनाइए। तो पहली सिलाई हमारे डिजाइन की कंप्लीट हुई। अब इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए। पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। ये दो फंदे छोड़कर अब हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो दो फंदे के बाद हम छह फंदे और उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। अब हम यहाँ इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे और देखिएगा ये वाला जो हमारा फंदा है इसे हम ऐसे उल्टा बुन देंगे। अब ये वाला और ये वाला, इन दो का हम एक फंदा बना देंगे। तो ये देखिए ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर ये हमारा नौ फंदे का डिजाइन बना। इसी को अब हम बार बार रिपीट करेंगे। तो छह फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। अब हम यहाँ लपेट कर एक जाली बनाएंगे और एक फंदा उल्टा बुन देंगे। अब एक और ये दो, इन दो का हम यहाँ एक फंदा बनाएंगे। दो बार डिजाइन बन चुका है, अब तीसरी बार हम रिपीट करेंगे। देखिए छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। लपेट कर एक जाली डाल देंगे और एक फंदा उल्टा, एक और ये दो, दो का हम एक करेंगे। जितने भी फंदे हों बार बार यही डिजाइन बनाइए। लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इनको हम उल्टा बुन देंगे। एक, दो, तीन और ये चार। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को देखिए, पहला फंदा एज स्टिच है। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ एक और ये दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। अब एक और ये दो, इन दो फंदे को थोड़ा सा लूज कर लीजिए, आगे से सिलाई डालिए और दो का एक फंदा बना दीजिए। अब ये एक फंदा हम और सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन और ये चार। अब स्टार्टिंग में हमारा एज स्टिच है, इसके बाद हमारा नौ फंदे का डिजाइन बन गया है। इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। देखिए, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब दो फंदों में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। ठीक है, अब हम ये एक फंदा और सीधा बुनेंगे। सीधा बुनने के बाद अपने धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। ये देखिएगा, यहाँ पर हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। फिर ये एक और ये आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर ये एक फंदा सीधा, धागा हम अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। तो तीसरी बार हमारा डिजाइन कंप्लीट हुआ। लास्ट में बचेंगे आपके पांच फंदे। इन पांचों को आप ऐसे देखिए, चार को तो आप सीधा बना दीजिए और एज स्टिच को उल्टा बुन दीजिए। तो तीन सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर, चौथी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए। पहला फंदा एज स्टिच है, इसके बाद हम लपेट कर एक जाली बनाएंगे, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ जो जाली से फंदा बढ़ाया उसके लिए हम यहाँ दो का एक करेंगे। फिर देखिए छह फंदे हम उल्टे बुनेंगे। दो का एक करने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। एडजस्टीज के बाद देखिए दो, चार, छः, आठ, एक, नौ। यही डिजाइन हमें बार बार रिपीट करना है। लपेट कर एक जाली बनाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर हम दो का एक कर देंगे। उसके बाद छः फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से हमें डिजाइन को रिपीट करना है। लपेट कर जाली डाल देंगे, एक फंदा उल्टा बुना, फिर हम दो का एक करेंगे। उसके बाद छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। देखिए बार बार नौ नौ फंदे का डिजाइन बनाते जाएँगे और लास्ट में होंगे हमारे पांच फंदे। देखिए लपेट कर एक जाली बनाएंगे, एक उल्टा बुना, फिर हम दो का एक कर देंगे, लास्ट वाले दो फंदे उल्टे। तो चार सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एज स्टिच है, धागा हम पीछे करेंगे, दो फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके छह फंदे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। एडजस्टीज के बाद यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बना इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। फिर से देखिए, दो फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके छह फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से हमें इसी डिजाइन को बनाना है। देखिए दो फंदे टाइट हो तो लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ ले आइए और छह फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब जितने भी फंदे हों बार बार यही डिजाइन बनाइए और लास्ट में होंगे आपके देखिएगा पांच फंदे। दो फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके अब ये जो लास्ट में दो हैं जाली वाले को सीधा बुनेंगे, तो जो घटाया वो जाली से बढ़ा दिया। एडजस्टीज को आपका मन करे सीधा बनाइए, मन करे उल्टा बनाइए।
तो ये देखिए, पाँच सिलाइयाँ हमारे डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई। हमें अब बनानी यही पाँच सिलाइयाँ हैं, सिर्फ हमारे डिज़ाइन की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। अभी हमारा डिज़ाइन इधर गया है, अब ये ऐसे जाएगा, ठीक है। तो पाँच सिलाई कंप्लीट करके छठी सिलाई उल्टी साइड पर, ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। यहाँ से अब हम डिजाइन शुरू करेंगे। एज स्टिच के बाद चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए एक और ये दो, इन दो का हमें एक फंदा बनाना है, तो इसको ऐसे स्लिप करेंगे, इसको ऐसे स्लिप करेंगे, इसको हम इस सिलाई पर वापस ऐसे पलट देंगे, इसको भी हम ऐसे पलट देंगे। ऐसे पलटने से ये हमारा जो हम दो का एक करेंगे फंदा बैक से सीधी साइड से सीधा हो जाएगा। दोनों को थोड़ा सा लूज कर लीजिए ऐसे। फिर इन दोनों फंदे में आगे की साइड से ऐसे सिलाई डालिए और दो का एक फंदा बना दीजिए। फिर हमारा एक फंदा ये उल्टा आ जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर लपेट कर जाली डालेंगे और ये देखिए एक और ये दो। अब यहाँ से यहाँ तक हमारा जो डिजाइन बना इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। देखिए एडजस्ट स्टिच के बाद हमारे दो, चार, छः, आठ, एक, नौ, यही नौ फंदे का डिजाइन हम दोबारा बनाएँगे। तो देखिए चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ दो का एक करना है। इस फंदे को लीजिए, इसको ऐसे लीजिए, इसको ऐसे पलट दीजिए, इसको ऐसे पलट दीजिए। दोनों फंदों को थोड़ा सा लूज कर लीजिए। आगे की साइड से ऐसे सिलाई डालिए और दो का एक फंदा बना दीजिए। फिर एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे और दो फंदे उल्टे। तो देखिए दोबारा से हमारा नौ फंदे का डिजाइन हो गया। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब दो का एक करेंगे, इसे उतारेंगे और इसको भी उतारेंगे। इसको हम ऐसे पलट देंगे, इसको ऐसे पलट देंगे। अब इन दोनों फंदों को थोड़ा लूज करेंगे ऐसे करके, फिर ऐसे इसको पकड़ लेंगे दोनों फंदों को और आगे से देखे ऐसे सिलाई डालेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर एक फंदा और बुनेंगे उल्टा। अब लपेट कर जाली डालेंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। तो तीसरी बार का डिजाइन कंप्लीट हुआ। लास्ट में आपके होंगे पांच फंदे, इन पांचों को आप उल्टा बनाइए। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो छह सिलाइयाँ यहाँ पर कंप्लीट हुई। सातवीं सिलाई सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को ध्यान से देखिए। पहला फंदा एज स्टिच। अब हम देखिए यहाँ एक फंदा ये और बुनेंगे। ये वाले हमारे दो फंदे हो गए। इसके बाद हमारा डिजाइन शुरू होगा। तो देखिए एज स्टिच हो गया, एक फंदा सीधा हो गया। अब आगे हम छह फंदे और सीधे बुनेंगे। तो देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। इस फंदे को ये देखिएगा, ये वाला जो फंदा है इसको हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से हम दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। अब ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा नौ फंदे का डिजाइन बना है, इसी को हम बार-बार रिपीट करेंगे। तो छह फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। ये वाला जो फंदा है इसको हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। तो फिर से हमें यही नौ फंदे का डिजाइन बनाना है। छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। धागा अपनी तरफ करके हम एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया और इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक कर देंगे तो फंदा हमारा कम हो गया। तो ये जो हमने नौ फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करना है। छह फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा सीधा किया, फिर दो का एक किया। यही हमें बार-बार बनाते जाना है। अब देखिए लास्ट में हमारे बच गए हैं ये चार फंदे। एक, दो, तीन फंदों को सीधा बुनेंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर। ये देखिए पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, उसके बाद एक और ये दो, तो यानी टोटल हमारे तीन फंदे हो गए हैं एज स्टिच और दो फंदे उल्टे। अब इन दो का हमें एक करना है, तो इसको उतारेंगे, फिर इसको उतारेंगे, इसको ऐसे पलट के सीधा कर देंगे, इसको ऐसे पलट देंगे। दोनों फंदों को हम थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर हम देखिए एक फंदा बनाएंगे और यहाँ पर लपेट कर हम जाली डालेंगे। उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फंदे बनाएँगे। फिर से हमें इसी डिजाइन को बनाना है। तो ये देख लीजिए, इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे, इसको ऐसे उतार लेंगे, इसको ऐसे पलट देंगे, इसको ऐसे पलट देंगे। इन दोनों को थोड़ा लूज करेंगे, फिर ऐसे आगे से सिलाई डालकर इन दो का हम एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा और उल्टा बुनेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे और छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से हमें इसी डिजाइन को बनाना है। एक फंदा उतारा, फिर दूसरे को उतारेंगे। इसको हम ऐसे करके पलट के इस सिलाई पर सीधा कर लेंगे, फिर इसको पलट के सीधा कर लेंगे। फिर दोनों को थोड़ा सा लूज करेंगे और आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे। फिर हम एक फंदा और बुनेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे और छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। लास्ट में हमारे देखिएगा ये वाले फंदे बच गए हैं, इनको भी हम ऐसे ही बुन देंगे। ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए इसको कंप्लीट कीजिए। आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर देखिए, पहला फंदा एज स्टिच, धागा हमारा अपनी तरफ ही रहे। इस एक फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे तो यहाँ हमारी जाली आ गई। इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। उसके बाद देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। तो आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक हमारा नौ फंदे का डिजाइन बना है। एज स्टिच के बाद दो, चार, छः, आठ, एक, नौ, इसी को हम फिर से रिपीट करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करके एक फंदा सीधा बनाया, इस फंदे को हम पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक करेंगे, फिर छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से हमारा डिजाइन बनेगा। एक फंदा सीधा, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक करेंगे, फिर छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ कर लेंगे। ये देखिए आगे हमारे पांच फंदे हैं।
एक फंदा हमने ये सीधा बुना, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक करेंगे। फिर एक फंदा ये सीधा बुना और एज स्टिच को हम उल्टा बुन देंगे। तो हमारे डिजाइन की नौवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। अब इस दसवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हमें इन दो का एक करना है। एक फंदा उतारेंगे, फिर दूसरे को उतारेंगे। इसको हम सिलाई पर ऐसे पलट देंगे, इसको भी पलट देंगे। दोनों को थोड़ा लूज करेंगे और देखिए आगे से ऐसे दोनों फंदों में सिलाई लेंगे और दो का एक फंदा हमने उल्टा ही बनाना है। फिर ये एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे। उसके बाद लपेट कर एक जाली डालेंगे और छह फंदे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। एज स्टिच के बाद ये जो हमारा डिजाइन बना है नौ फंदे का, इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। एक को उतारा, दूसरे को उतार लिया, इसको पलट देंगे, फिर इसको भी पलट देंगे। दो फंदे को ऐसे लूज करके आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक करेंगे। फिर ये एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे, फिर छह फंदे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से हमें इसी डिजाइन को बनाना है। देखिए एक फंदा स्लिप किया, फिर दूसरा, इसको हम ऐसे पलट देंगे सिलाई पर, इसको भी ऐसे पलट देंगे। दोनों को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। फिर एक फंदा उल्टा लपेट कर हम जाली डालेंगे और छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर लास्ट में हमारे पांच फंदे होंगे। देखिए इसको स्लिप किया, इसको किया, ऐसे इसको पलट दिया, इसको भी पलट दिया। दोनों फंदों को थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर ये एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे, इस जाली वाले फंदे को उल्टा बुन देंगे। अब ये हमारा एज स्टिच है, इसे भी उल्टा ही बुन देंगे। तो दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दस सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। सीधी और उल्टी दोनों साइड से ही हमारा डिजाइन ये बनता है। अब देखिए नेक्स्ट बार की जब आपको स्टार्टिंग करनी होगी तो पहला फंदा एज स्टिच, चार फंदे सीधे, दो फंदे में आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे सीधे। ये हमारा नौ फंदे का डिजाइन बनेगा। इसी तरह से बार बार आपको रिपीट करना है। फिर भी ये डिज़ाइन थोड़ा सा मुश्किल है, अगर बनाने में दिक्कत होती है तो आप वीडियो को बैक कर लीजिए। मैंने बहुत ही आराम आराम से एक एक फंदा आपको बताया है। वीडियो को बैक कीजिए। जो पहली सिलाई मैंने आपको बनाना बताया, अपने प्रोजेक्ट के ऊपर सेम टू सेम बनाना शुरू कर दीजिए तो आपका डिज़ाइन रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.